उत्तर प्रदेश में पिछडों की एक बहुत बड़ी आबादी है लगभग 45 प्रतिशत की आबादी पिछड़ा वर्की है और निश्चित रूप से सरकारों को बनाने बिगाडने में इस वर्की एक बहुत बड़ी भूमिका होती है और मुझे पूरा विश्वास है कि जिस प्रकार से मोदी जी की सरकार ने पिछडों के हक में कई फैसले समय रहते लिए हैं आपने देखा कि राजिस सरकारों को अब पिछड़ा वर्की सूची बनाने का अधिकार भी मोदी सरकार ने संसद में कानून बना कर किया इसी प्रकार जो हमारी All India कोटा होता है नीज की परीक्षा में उसमें पिछडों के आरक्षन को लागू करने का अतिहासिक निय्ड़ा भी मोदी जी की सरकार ने किया और निरंतर हमारी सरकार का येई प्रयास है कि सभी वर्गों की कल्यान के लिए काम करना है और विशेश तोर से जो वंचित तबका है उसके हितों से जुड़े हुए फैसले समय समय पर सरकार लेती आई है और आगे भी लेती रहेगी विपक्ष का काम ही होता है सरकार को कटगरे में खड़ा करना, तमाम आरोप लगाना, लेकिन आरोपोर पर फैसला देने का अधिकार जनता का होता है चुनाओ आ रहे हैं, इस वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश का विधानसबा चुनाओ है, सरकार सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही जनता की अधालत में जाएंगे और मुझे लगता है कि कानून विवस्ता की दृष्टी से जो भी फैसला करने का अधिकार है, वो जनता के पास है, जनता अपना फैसला करें देखिए मैं इतना कहना चाहती हूँ कि कोरोना महामारी जो एक अनेक्सपेक्टेड बहुत बड़ी महामारी के रूप में हमारे सामने आई और पूरी दुनिया के सामने आई, उसने पूरी दुनिया की आर्थिक गतिविदियों को ठप किया, जिससे तमाम समस्याइं पैद हुई, बेरोजगारी भी उसी की उपज है, लेकिन अब धीरे धीरे जिस तरीके से देश में दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान चल रहा है, आज हम 75 करोड लोगों को सफल रूप से टीका करण कर चुके हैं, ये सारे सरकार के जो प्रयास हैं, ये इसी दिशा म में है कि कोरोना वाइरस के इंफेक्शन की जो चेन है, उसको हम ब्रेक कर सकें, और धीरे धीरे आप देख रहे हैं कि हमारी जो अर्थफेवस्ता है वो पट्री पर आ रही है, और जो आर्थी गतिविदिया ठब पड़ गई थी, वो सब पूरी तरीके से गति पकड़ रही हैं, और उत्तर प्रदेश की सरकार भी निरंतर प्रयास कर रही है, कि प्रदेश की अंदर बहतर इंफ्रस्ट्रक्चर का निर्मार हो, जादा से जादा इन्वेस्मेंट आए, निवेश हो, और 2017 के बाद अगर आप देखेंगे तो मैं एक उधारन देना चाहूंगी MSMEs का, 70 लाग से जादा MSMEs, जो इस देश के अंदर GDP में 30 प्रतिशत का कॉंट्रिब्यूशन करती हैं, और लगवग 11 करोड लोगों को MSMEs रोजगार देते हैं, उत्तर प्रदेश के अंदर 2017 में सरकार बनी है, उसके बाद से 70 लाग MSMEs खड़े हुए हैं, जिसके जरिये बड़ी संख्या में रोजगार स्रजन हुआ है, जो कॉंग्रेस के कार्य करता है, जो कहीं न कहीं हताश पड़े हुए हैं, उनको एक नई उर्जा मिलेगी, और राजनीत में आना चाहिए, सबको संगर्श करना चाहिए।